बदोई जिले के अभोली ब्लाक में सागरपुर गाउं में सवचाले ना होने के कारण फोटो देवी सही तिन सव परिवारों को काफी समस्या का सामना करना पड़ रहा है मैं अंजनायादव और यह है मेरा समधा है आपके घर सवचाले बना है? नहीं आपके गाउं में कितने लोग हैं कि जिनके पास सवचाले नहीं है? रे अड़ाई तिन सवच के लिए कहां जाती है? बाहर दिक्कत क्या होती है? बहुत दिक्कत है बरसाथ ने कीरा बिच्छी तारा गड़ा ही तबाना कि मने कहीं जाए बैठी सवचाले के लिए कोई प्रयास किया? घर के आद में जाते हैं यान बाहर बगर परधान बोलते हैं चलो हो जाए पता नहीं कब होए सवचाले बनने से फाइदा क्या होगा? बाहर जाते हैं तो आपन घर ने बैठने उठें उठें आपके घर में सवचाले है? आपके जैसे कितने लोग हैं जिनके पास सवचाले नहीं हैं? कम सकम अढ़ाई 300 सवच के लिए आप लोग कहा जाते हैं? बाहर बाहर जाने में दिक्कत होती है? दिक्कत तो बहु जादा होती है जबाटे ठंडी में हुआ बार साथ में हुआ टाकि बहु बेटियों के बाटे बाहर जाना पड़ता है क्या सवचाले के लिए कोई प्रयास किया अपने? हमने प्रयास किया प्रधान जी के पास गये प्रधान जी जो किलिक बाड़ कर गये हैं बोले हैं कि बनेगा मैं चाहती हूँ कि इन परिवारों के यहां सवचालय बने जिससे इनके समस्या दूर हो सके। मैं वीडियो देखने माले सभी दर्सकों से अफिल करना चाहती हूँ कि अभोली बलाग के वीडियो जिनका मुबाइल नंबर 94-58-68-20 पर दबाव डाल कर हमारी मदद करें। मैं अंजनायाद उत्तरपरदेश इंडिया अनहाट के लिए।